नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार studyshala 2.0 में। दोस्तों आज है 28 अक्टूबर और आज की क्लास में हम लोग 27 और 28 दोनों दिनों के current affairs को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा समय ना लेते हुए हम लोग आज के प्रश्नों की श्रृंखला शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले जो 27, 28, ये 26 और 25 और 26 अक्टूबर का जो रिवीजन था, हम लोग सबसे पहले उसका रिवीजन कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, रिवीजन के प्रश्नों को हम लोग फटाफट से देख लेते हैं कि विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। थीम क्या थी? माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य, और इसी दिन यूएन दिवस भी मनाया जाता है। किस शहर में रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान चलाएगा? तो नई दिल्ली में। सामाजिक, आर्थिक और न्याय में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है? तो हरियाणा को घोषित किया गया है। हाल ही में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों, कौन बने हैं? ऋषि सुनक बने हैं। किसकी जगह पर? तो लिज ट्रस की जगह पर बने हैं। जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है और विलियम रूटो केन्या के राष्ट्रपति बने हैं। हाल ही में पिंटोला ने किसे अपना फायर ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो ये देख सकते हैं आप, सूर्य कुमार यादव को नियुक्त किया है। और यूरोपीय संसद का सखारोव पुरस्कार दोस्तों किसे दिया गया? तो ये यूक्रेन के राष्ट्रपति और वहां के लोगों को दिया गया है। Freedom from dependence to self reliance पुस्तक किसने लिखी है? तो विमल जालान ने लिखी है। और दोस्तों कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय अंडर 23 वाला है तो कौन बने हैं? ये अमन सहरावत बने हैं। और जो सितरंग आया है, सितरंग जो तूफान आया चक्रवाती, ये कहां पर आया है? तो बंगाल की खाड़ी में आया दोस्तों। इसका नामकरण किसने किया है? तो इसका नामकरण किया है थाईलैंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक जो है संशोधन पारित किया है? तो किसने किया है? श्रीलंका ने पारित किया है दोस्तों। और नेक्स्ट है कि अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाली पहली एशियाई अमेरिकी कौन बनी है? तो यह अन्ना मे वोंग बनी है। शी जिनपिंग ने लगातार तीसरी बार किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिया है? तो ये दोस्तों किसके? चीन के राष्ट्रपति के रूप में। और इसी के साथ दोस्तों आज के current affairs की श्रृंखला हम लोग शुरू करने वाले हैं। जितने भी हमारे साथी जुड़ चुके हैं वो एक बार सेशन को लाइक सब्सक्राइब कर लेंगे और दोस्तों अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश चीन को पीछे छोड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक बाजार बन गया है? तो दोस्तों ये बन गया आपका नीदरलैंड। कौन सा बन गया है? नीदरलैंड जो है ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा वैश्विक भागीदार बन गया है। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि नीदरलैंड चीन और बांग्लादेश से आगे निकलते हुए भारत का सबसे बड़ा, ठीक है, सबसे बड़ा जो है तीसरा भागीदार देश बन चुका है। इससे पहले कौन था? चीन जो है तीसरे नंबर पे था। यहां पर पहले पर है अमेरिका, दूसरे पर है संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। अमेरिका से जो भारत का आयात होता, जो निर्यात होता है दोस्तों 35.2 बिलियन डॉलर का है। और दोस्तों उसके बाद जो दूसरे नंबर पर है यूएई, इसका 13.8 बिलियन डॉलर का हो गया है, ठीक है। भारत के टॉप 10 में केवल दो यूरोपीय देश शामिल है, कौन कौन से? एक है नीदरलैंड और एक है यूके, ये दोनों देश जो है इसमें शामिल है। अब हम लोग बात कर लेते हैं नीदरलैंड की। तो ये एक यूरोपियन कंट्री है और इसकी जो राजधानी है दोस्तों वो क्या है? एम्स्टर्डम इसकी राजधानी है, किसकी? नीदरलैंड की। और अगर इसकी मुद्रा की बात करें दोस्तों तो इसकी मुद्रा है यूरो। और इसके प्रधानमंत्री कौन है? तो मार्क रूटो जो है वो इसके प्रधानमंत्री हैं। तो ये आप याद रख लेंगे। सबसे बड़ा भागीदार अमेरिका, दूसरे नंबर पर कौन है? नीदरलैंड है, माफ कीजिएगा संयुक्त अरब अमीरात है। और तीसरे नंबर पर कौन है? तो ये है नीदरलैंड। यहां पर एक और देश है जापान। जापान की बात कर लेते हैं तो निहोन्सु जीआई टैग के लिए किसने मांग की है दोस्तों? तो जापान ने निहोन्सु जीआई टैग के लिए <coughs> मांग की है, ठीक है। चलिए हमारा नेक्स्ट है दूसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने यरूशलेम की इजराइल की राजधानी के रूप में मान्यता वापस ले ली है? तो आपको पता है इजराइल और फिलिस्तीन में यरूशलेम को राजधानी बनाने के लिए बहुत पहले से ही हमेशा टकराहट की स्थिति बनी रहती है। तो कुछ देश ऐसे हैं जिन्होंने यरूशलेम को इजराइल की राजधानी के रूप में मान्यता दी है, लेकिन उसको वापस लेने वाला देश कौन बन गया है? तो ऑस्ट्रेलिया भी बन गया है वापस लेने वाला देश। इससे पहले अमेरिका ने भी ये मान्यता वापस ली थी, ठीक है। तो अब दोस्तों देख लेते हैं कि ये कहानी क्या है। पहले जो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन थे, इन्होंने 2018 में यरूशलेम को इजरायल की राजधानी के रूप में मान्यता दे दी थी, लेकिन अभी जो है एंथनी अल्बनीज जो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने ये मान्यता वापस ले ली है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं इजराइल कहां पर है, तो इजराइल यहां पर है विश्व में। यहां आप देख सकते हैं इजराइल है, ये कौन है? भूमध्य सागर है, तो यहीं पर जो है इजराइल है। इसमें जो है ये वहां की एक मस्जिद है, कौन सी? अल अक्सा मस्जिद है, जो कि वहां पर धार्मिक केंद्र है। और इसी को लेकर के राजधानी बनाने के लिए फिलिस्तीन और किसमें किसमें दोस्तों, यरूशलेम और इजराइल और फिलिस्तीन में हमेशा जो है लड़ाई होती रहती है, ठीक है। इजराइल इसे अपनी राजधानी बताता है और फिलिस्तीन इसे अपनी राजधानी बताता है, तो इसीलिए ये हमेशा से मुद्दा बना रहता है धार्मिक टकराहट का, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर, तो ये आप याद रखेंगे कि किसने वापस ले लिया है, तो ऑस्ट्रेलिया ने वापस ले लिया है, ठीक है। अब देख लेते हैं ब्रिटेन। ब्रिटेन में अभी हाल ही में क्या हुआ है दोस्तों, तो यहाँ के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक बन गए हैं। और दोस्तों यहाँ पे बात करें तो यहीं पर राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन हुआ था, जिसमें पहला स्थान किसने प्राप्त किया है? ऑस्ट्रेलिया ने पहला स्थान प्राप्त किया है। कहां पर हुआ था? तो लंदन या ब्रिटेन के बर्मिंघम में हुआ था, ठीक है। अमेरिका की बात कर लें तो अमेरिका कैसे आप रिलेट करेंगे, तो अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर जो है ये 2023 से क्या करेगा, दिवाली की छुट्टी जो है घोषित कर दिया है इसने, ठीक। नेक्स्ट है आपका भारत। भारत के बारे में आप लोग बराबर पढ़ते ही रह रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ये हम लोग आगे हमेशा देखते रहेंगे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि United States Formula 1 Grand Prix 2022 किसने जीता है? तो ये दोस्तों जीत लिया है मैक्स वर्स्टेप्पन ने। किसने जीता है? मैक्स वर्स्टेप्पन ने जीता है। ये किसके खिलाड़ी हैं? तो ये रेड बुल के ड्राइवर हैं, ठीक है। तो ये फार्मूला 1 जो रेस होती है ये स्पेशल रेस होती है और इसके लिए जो है सुपर लाइसेंस की आवश्यकता होती है। ये हर कोई इस रेस में हिस्सा नहीं ले सकता है। कुछ और रिवीजन आप कर लीजिए कि जापानी ग्रैंड प्रिक्स 2022 किसने जीता? मैक्स वर्स्टेप्पन ने। Singapore Sergio Perez Canadian, Max Verstappen Azerbaijan, Max Verstappen Miami Grand Prix, Max Verstappen Emilia Romagna, Max Verstappen और सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? तो ये मैक्स वर्स्टेप्पन ने ही जीता है। तो ज्यादातर चांस बनेगा अगर परीक्षा में पूछा जाए तो आप मैक्स वर्स्टेप्पन लगा करके अपना क्वेश्चन सही कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि पुरुषों की 2022 विश्व टीम शतरंज चैंपियनशिप के लिए 12 शीर्ष शतरंज खेलने वाले किस देशों में किस देश को शामिल किया गया है? तो ये दोस्तों शामिल किया गया है भारत को, ठीक है। तो यहां पर जो है जो विश्व शतरंज चैंपियनशिप होगी उसमें 12 टीमों में किसे शामिल कर लिया गया है? भारत को भी शामिल कर लिया गया है, ठीक है। यरूशलेम और इजराइल में जो है नवंबर में इसका आयोजन होगा। किसका? शतरंज चैंपियनशिप का आयोजन होगा और इसमें भारत को भी शामिल कर लिया गया है। अन्य देशों में कौन कौन से हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, नीदरलैंड, ऐसे करके टोटल अब 12 देश वहां पर शामिल किए गए हैं, ठीक है। कुछ अन्य जानकारी शतरंज से संबंधित आप देख लीजिए। विश्व शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 जुलाई को मनाया जाता है। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो ये बने हैं विश्वनाथन आनंद। और ये दोस्तों जो फिडे है, फिडे, ठीक है, इसके उपाध्यक्ष भी बनाए गए हैं। भारत विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर अभिमन्यु मिश्र बने हैं जो कि भारतीय मूल के हैं। भारत के 76वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? ये एक बार आप लोग देखेंगे, ये प्रणय करके कोई है वो बने हैं। और 44वां फिडे शतरंज ओलंपियाड कहां पर? चेन्नई में आयोजित किया गया, अभी आपको बताया गया था। और दोस्तों इसका जो शुभंकर कौन सा? थम्बी था इसका शुभंकर, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए यहां पर बात हो रही थी जो है भारत, इसके बाद आपको और भी ऑप्शंस पे मैं डिस्कस कर लेता हूं। जापान के बारे में मैंने निहोन्सु जीआई टैग बताया। जापान के एक पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे, ठीक है, इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी और इन्हें भारत में नेताजी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। दक्षिण कोरिया की बात हम लोग कर लेते हैं तो दक्षिण कोरिया हाल ही में दोस्तों इसने थॉमस कप, माफ कीजिएगा उबेर कप, ठीक है, थॉमस कप भारत ने जीता है। उबेर कप किसने जीता? तो उबेर कप जो है वो दक्षिण कोरिया ने जीता है। किसे हराकर दोस्तों? तो चीन को हराकर इसने जीता है। ओमान की बात कर लेते हैं तो ओमान और भारत के बीच कौन सा युद्धाभ्यास हाल ही में हुआ है? तो कौन हुआ है? अल नजाह युद्धाभ्यास हुआ है, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, COP27 बैठक किस देश में आयोजित की जाएगी? तो कॉप मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की 27वीं बैठक किस देश में आयोजित की जाएगी? ये आयोजित की जाएगी दोस्तों मिस्र में। और मिस्र में अगर शहर की बात करें तो शर्म अल शेख, क्या नाम है? शर्म अल शेख शहर में इसका आयोजन किया जाएगा। कब किया जाएगा दोस्तों? तो ये किया जाएगा 7 से 18 नवंबर को किया जाएगा, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। अगर और हम बात करें दोस्तों तो 26वां जो था, ठीक है, वो ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित किया गया था। और अगर 28वें की बात करें दोस्तों तो ये कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया जाएगा, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। कहां पर आयोजित किया जाएगा? संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया जाएगा। वहां जो है ये आप याद रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसके बारे में कुछ और जानकारी ले लेते हैं हम लोग। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी COP का संक्षिप्त रूप है। यह जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र के ढांचे यानी UNFCC, इसका फुल फॉर्म पेट में पूछा गया था, PET जो एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया था, United Nations Framework Convention on Climate Change, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। और ये एक वैश्विक समझौता जो 1992 में हस्ताक्षर किए थे देशों ने, और इसे हम लोगों ने क्या नाम दिया था? सभी ने नाम दिया था दोस्तों कि रियो सम्मेलन। क्या नाम दिया था? रियो सम्मेलन नाम दिया गया था, ठीक है। चलिए, मैंने बताया 26वां कहां पर? ग्लासगो में हुआ था, 27वां मिस्र में होगा और 28वां कहां पर होगा? UAE में होगा। तो ये आप याद रखेंगे। UNFCC इसका पूरा नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए दोस्तों। चलिए, अब यहां पर जो है, यहां आपने देख लिया, ये सारी चीजें तो आपने देख ही ली, अब इसमें और कुछ बताने की जरूरत नहीं है। यहां पर देख सकते हैं स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड दोस्तों जो है फ्री में सैनिटरी जो नैपकिन होता है, सैनिटरी पैड्स होते हैं, ये फ्री में देने वाला कौन सा देश बना है? तो स्कॉटलैंड बना है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अब यहां पर बात हो रही है दोस्तों मिस्र की, तो मिस्र के बारे में हम लोग थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। मिस्र यहां पर आपको दिख रही होगी, ठीक है। मिस्र को ही क्या कहते हैं? इजिप्ट कहते हैं। और मिस्र की राजधानी क्या है दोस्तों? तो मिस्र की राजधानी है काहिरा। और यहाँ की मुद्रा क्या है? तो इजिप्टियन पाउंड जो है यहाँ की मुद्रा है। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो मुस्तफा मदबौली जो है वो यहाँ के प्रधानमंत्री है। यहाँ के बारे में एक सबसे बेहतरीन चीज है कि यहाँ सबसे विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है दोस्तों? तो नील नदी जो है मिस्र में ही बहती है, वो सबसे लंबी नदी है मिस्र में है। और दोस्तों मिस्र यहां पर आप देख सकते हैं स्वेज नहर है। कौन सी नहर है? स्वेज नहर है। कहां पर? मिस्र में ही है। किसे किसे जोड़ती है दोस्तों? तो ये जोड़ती है भूमध्य सागर को और लाल सागर को। किसे किसे? भूमध्य सागर, ये लाल सागर है और ये भूमध्य सागर है, तो इन्हीं दोनों को जोड़ने वाली नहर कौन सी है दोस्तों? ये स्वेज नहर है, जो कि कहां पर है? मिस्र में ही है, और मिस्र की राजधानी काहिरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
तो ये दोस्तों नियुक्त किया गया है संगीता वर्मा को। किसे नियुक्त किया गया है? संगीता वर्मा को नियुक्त किया गया है। कार्यवाहक की बात हो रही है तो कम समय के लिए किया गया होगा, ये 3 महीने के लिए इन्हें नियुक्त किया गया है। और अगर 3 महीने में कोई नियुक्ति या अन्य आदेश नहीं आता है तो इनका कार्यकाल और आगे बढ़ा दिया जाएगा। किसकी जगह पर? तो अशोक कुमार गुप्ता के स्थान पर इन्होंने नियुक्ति ली है दोस्तों। ये इनका कार्यकाल 4 साल का पूरा हो गया, उसके बाद इन्होंने जो है अपना स्थान छोड़ दिया, तो इनकी जगह पर संगीता वर्मा को क्या किया गया है? नियुक्त कर दिया गया है, ठीक है। और एक और रिवीजन आप देख लीजिए कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है 37वें स्थान पर है। किस स्थान पर है दोस्तों? भारत का 37वां स्थान है प्रतिस्पर्धा जो है सूचकांक में, ठीक है। और अगर पहले स्थान की बात करें तो कौन है दोस्तों? डेनमार्क जो है वो पहले स्थान पर है। चलिए, जो यहाँ पर और नाम दिए गए हैं इनको हम लोग देख लेते हैं। आर वेंकट रमणी, तो आर वेंकट रमणी दोस्तों क्या चुने गए हैं? भारत के अटार्नी जनरल, ठीक है। क्या चुने गए? एजी, अटार्नी जनरल भारत के वर्तमान में। किसकी जगह पर दोस्तों आए हैं? तो ये के के वेणुगोपाल की जगह पर। अरमाने गिरिधर की बात करें तो ये बनेंगे दोस्तों रक्षा सचिव। क्या बनेंगे? रक्षा सचिव बनेंगे। कब बनेंगे? तो अभी 2-3 दिन बाद बन जाएंगे, 30 या 31 अक्टूबर में बन जाएंगे। परमेश्वरन अय्यर क्या है दोस्तों? तो ये है नीति आयोग के सीईओ। क्या बने हैं? सीईओ बने हैं परमेश्वरन अय्यर, ठीक है। इतनी सारी चीजें तो दोस्तों एकदम आपको अच्छे से याद हो जानी चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर ने दिवाली के अवसर पर 15,76,000 दिए जलाकर Guinness Book of World Record में नाम दर्ज किया है? तो किसने किया है दोस्तों? अयोध्या ने किया है। और इस मौके पर प्रधानमंत्री जी भी अयोध्या के दौरे पर आए थे। यहाँ पर और भी स्टेट्स को और भी जो शहर दिए गए हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। वाराणसी, वाराणसी में दोस्तों जीआई महोत्सव का आयोजन किया गया और वाराणसी में ही, ठीक है, वाराणसी को ही एससीओ क्या है, शंघाई सहयोग संगठन की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चुना गया है। किसके रूप में? सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चुना गया है। इंदौर की बात कर लेते हैं तो इंदौर छठवीं बार सबसे स्वच्छ शहर के रूप में नामित किया गया है। और भारत का पहला वाटर प्लस शहर भी कौन बना है? वाटर प्लस शहर भी कौन बन गया है दोस्तों? इंदौर ही बना है भारत का पहला वाटर प्लस शहर। हैदराबाद की बात कर लेते हैं तो दो चीजें मैं बताऊंगा जो बार बार आपको बता रहा हूं। ग्रीन वर्ल्ड, देखिए ग्रीन वर्ल्ड सिटी का अवार्ड किसने जीता है? Green city of the world, green city of the world का अवार्ड किसने जीता है? तो हैदराबाद ने जीता है दोस्तों। और इसके बाद बात करें कि हैदराबादी हलीमा, ये तो आपको याद ही होगा, हैदराबादी हलीमा को क्या मिला है? तो जीआई अवार्ड, सर्वश्रेष्ठ जीआई अवार्ड खाद्य श्रेणी में दिया गया है हैदराबादी हलीमा को, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किन दो तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त हुआ है? देखिए दोस्तों, अभी जो है वेबसाइट्स अपडेट नहीं हो रही हैं, जिसकी वजह से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं। तो फालतू के क्वेश्चंस पढ़ाने से अच्छा है कि 2 दिन को एक में मैंने मिला करके आपको पढ़ाना शुरू किया है। ये अब ये त्योहार जो है खत्म हो गया है, तो अब वेबसाइट्स अपडेट होंगी तो आप लोगों को डेली क्वेश्चंस अच्छे अच्छे मिलते रहेंगे। और अब प्लान ये है कि आपको एकदम सुबह में आपको अगर आप मोबाइल खोलेंगे तो सबसे पहले स्टडी शाला का ही CURRENT AFFAIRS आपके सामने दिख जाएगा। तो ये मैंने प्लान किया है, तो आप लोगों को अब सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, हाल ही में भारत के किन दो तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन दिया गया? तो ब्लू फ्लैग प्रमाणन क्यों दिया जाता है? तो ये आप देख लीजिए, स्वच्छता के मामले में दिया जाता है। जो तट जो है सबसे स्वच्छ होते हैं उन्हीं के मामले में दिया गया है। तो किसे दिया गया? थुंडी और कदमत, मतलब दोनों को दिया गया है। आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा। ये दोस्तों कहां पर है? तो ये है लक्षद्वीप। कहां पर है ये दोनों तट, कहां पर है? तो लक्षद्वीप के तट हैं, इसे ही प्रदान किया गया है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि ये कौन प्रदान करता है, जो ब्लू फ्लैग प्रमाणन होता है ये कौन प्रदान करता है? तो डेनमार्क की एक संस्था है foundation for environment education, FEE। क्या है? FEE, foundation for environment education जो एक संस्था है वो ये प्रमाणन प्रदान करती है। और दोस्तों अगर हम बात करें कि भारत में कितने तट ऐसे हैं जिनको ये प्रमाणन मिल चुका है, तो दोस्तों टोटल कितने हो गए हैं? तो 12 हो गए हैं जिन्हें ये मिल चुका है। ठीक है, तो 10 के नाम आपको यहां दिख रहे हैं और 2 अभी आपको मैंने बताया थुम्बी और कदमई, तो ये जो मिला करके आप कदमत, तो ये मिला करके आपके टोटल 12 हो गए हैं। बात करें कि सबसे पहला कौन था, तो सबसे पहला था कि गोल्डन तट, उड़ीसा का जो गोल्डन तट था वो ब्लू फ्लैग प्रमाणन पाने वाला पहला तट बना था। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। और अभी हाल ही में कोलम और पुडुचेरी को सबसे जो है लास्ट में शामिल किया गया है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे दोस्तों। आगे हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, ये टोटल हो गया। आगे देखते हैं, अगला हमारा प्रश्न है कि 2023 में इंटरपोल महासभा की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आपने अभी देखा था दोस्तों 2022 में 90वीं बैठक हुई थी इसकी। कौन सी? 90वीं, 9 नहीं 90, 90वीं बैठक हुई थी। और कहां पर हुई थी? तो नई दिल्ली में। कहां पर हुई थी दोस्तों? नई दिल्ली में हुई थी इसकी बैठक। और अगर बात करें कि इसकी मेजबानी किसने किया था, तो मेजबानी किया था भारत ने, ठीक है, भारत ने इसकी मेजबानी की थी। और यहीं पर एक बहुत बड़ा फैसला लिया गया, कौन सा? कि विश्व का पहला, ठीक है, ग्लोबल पुलिस मेटावर्स लॉन्च किया गया। कहां से? इसी जो है बैठक से लॉन्च किया गया था। बात कर लेते हैं कि ये महासभा की मेजबानी कौन करेगा, तो ऑस्ट्रेलिया देश है। और कहां पर होगा? तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो है वियना में, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में जो है इसे आयोजित किया जाएगा, ठीक है।
देश पूछे तो ऑस्ट्रिया, शहर पूछे तो आपको वियना लगा देना है तुरंत, डन है। अब बात कर लेते हैं कि इंटरपोल जो है ये कब बना, तो ये बना दोस्तों 1923 में। कब बना? 1923 में इंटरपोल बना। और बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसका मुख्यालय कहाँ है, मुख्यालय है फ्रांस में। फ्रांस में भी बात करें तो एक शहर है लियोन्स, तो वहां पर इसका मुख्यालय फ्रांस के लियोन्स में। और इसके प्रमुख वर्तमान में कौन है, तो अल नासर अल जो है नासर अल रईसी इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो इंटरपोल के बारे में I think इतनी जानकारी आपको एकदम पर्याप्त हो जाएगी। ओके, चलें आगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष ए.के. गोयल, आपने सुना होगा, आपने पढ़ा भी होगा ए.के. गोयल। तो इनका पूरा नाम है दोस्तों अतुल कुमार गोयल। क्या नाम है? अतुल कुमार गोयल नाम है। तो यही चुने गए हैं इंडियन बैंक एसोसिएशन के अध्यक्ष। तो इसके बारे में देख लेते हैं। अतुल कुमार गोयल को 2022-23 के लिए अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। ये 2021-22 वाले ने ही अध्यक्ष थे, इनका कार्यकाल आप कह सकते हैं कि बढ़ा दिया गया है, ठीक है। वर्तमान में जो अतुल कुमार गोयल हैं ये पंजाब नेशनल बैंक PNB, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक के MD और CEO भी हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे दोस्तों। IBA मतलब इंडियन बैंक एसोसिएशन, भारतीय बैंक संघ का गठन जो 26 सितंबर 1946 को 22 सदस्यों के साथ किया गया था। इसका मुख्यालय कहां पर है दोस्तों? तो मुंबई में इसका मुख्यालय, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अब हम देख लेते हैं अन्य ऑप्शंस। संजय मल्होत्रा, तो अभी मैंने बताया दो लोगों की नियुक्ति हुई थी एक साथ, एक अरमाने गिरधर, एक संजय मल्होत्रा। तो संजय मल्होत्रा अपना कार्यकाल 30 नवंबर को लेंगे और अरमाने गिरधर कब लेंगे? 31 अक्टूबर को। किस पे? तो जो रक्षा सचिव बनेंगे वो बनेंगे अरमाने गिरधर, और संजय मल्होत्रा कौन से सचिव बनेंगे? तो ये बनेंगे राजस्व सचिव बनेंगे। DY Chandrachud की बात कर लेते हो तो 50वें मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, 50वें मुख्य न्यायाधीश कौन बनेंगे? DY Chandrachud. देखिए इनकी नियुक्ति होगी 9 नवंबर को। कब होगी? 9 नवंबर को। किसके स्थान पर होगी? तो जस्टिस UU Lalit के स्थान पर होगी, जो कि भारत के 49वें मुख्य न्यायाधीश बन चुके हैं। किसकी जगह पर? ये बने थे NV Ramana की जगह पर बने थे। NV Ramana कौन से थे? 48वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे। देखिए ये जल्दी जल्दी बदल रहे थे। अब दोस्तों ये 2 साल बाद बदलेंगे, मतलब 2024 में अब बदला जाएगा। मनोज पांडे की बात कर लें तो मनोज पांडे कौन बने? तो थल सेना अध्यक्ष कौन बने हैं? ये बने हैं मनोज पांडे, ठीक है। थल सेना अध्यक्ष कौन बने हैं? तो मनोज पांडे बन चुके हैं। तो ये आपका रहा कुछ रिवीजन, और कुछ रिवीजन नियुक्तियों से कर लेते हैं। एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिवीजन आपके सामने रखे गए हैं। तो वेंकट रमणी दोस्तों क्या बने हैं? तो अभी मैंने आपको रिवीजन में बताया, ये जो बने हैं भारत के अटार्नी जनरल मतलब AG बने हैं, ठीक है। किसकी जगह पर? तो के के वेणुगोपाल की जगह पर बने हैं। मनोज सोनी की बात करें तो यूपीएससी के अध्यक्ष बने हैं। परमेश्वरन अय्यर की बात करें तो नीति आयोग के CEO बने हैं। सुमन के बेरी की बात करें तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं। नीति आयोग की चर्चा बार बार हो रही है तो देख लेते हैं, 1 जनवरी 2015 को जो है इसका नीति आयोग बनाया गया। किसने जो है तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो हमेशा जो है जो भी वर्तमान में प्रधानमंत्री होगा वही नीति आयोग का अध्यक्ष भी होगा, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए राजीव कुमार की बात कर लेते हैं। तो राजीव कुमार क्या बने हैं? ये मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। कौने नंबर के? तो 25वें नंबर के, ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त, ठीक, ये भी आप याद रखेंगे, मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। उदय उमेश ललित की बात करें तो ये 49वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इनकी जगह पर कौन बनेंगे? तो इनकी जगह पर DY Chandrachud, अभी मैंने आपको बताया कि अब ये बनेंगे, ये होंगे 50वें नंबर के, ठीक है। भारती दास की बात कर लेते हैं तो ये बनी है, देखिए कैग और CGA में अंतर होता है, तो ये बनी है CGA, ठीक है, महालेखा नियंत्रक इनको कहा जाता है। CGA बनी है किसकी जगह पर? तो सोनाली सिंह की जगह पर बनी है। और अगर बात करें कि कैग वर्तमान में कौन है, तो कैग है वर्तमान में दोस्तों गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वर्तमान में कैग है। रोजर बिन्नी की बात करें तो BCCI के अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी, किसकी जगह पर? तो सौरभ गांगुली की जगह पर बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, हाल ही में जल जीवन मिशन के तहत 100% घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य कौन सा बना है? तो 100% घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य आपका बन गया है गुजरात। कौन बन गया है दोस्तों? गुजरात बन गया है, तो ये भी आप याद ही रखेंगे। और अगर हम बात करें दोस्तों कि गुजरात की, ठीक है, तो गुजरात के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? तो भूपेंद्र पटेल हैं। और वहां की राजधानी गांधीनगर। और बात करें कि राज्यपाल कौन है वर्तमान में, तो आचार्य देवव्रत जो है ये यहाँ के राज्यपाल है, ठीक है। तो ये हो गया आपका 100% घरेलू नल कनेक्शन वाला राज्य, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इसके बारे में, एक है हर घर जल, ठीक है, हर घर जल प्रमाणन पाने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट से उत्तर देते रहिए, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं, ऑप्शंस को हम लोग देखते हैं कि जल पुरस्कार 2020 दोस्तों पहला स्थान किसने प्राप्त किया? उत्तर प्रदेश ने प्राप्त किया है। जल की बात हो रही तो इसी से रिलेटेड हम लोग देखते हैं। और अगर तमिलनाडु की बात करें तो जल जीवन मिशन के तहत जो लक्ष्य प्राप्त करने वाला एकमात्र राज्य कौन सा बना है? तमिलनाडु बना है। और हरियाणा की बात करें तो जल से संबंधित यहाँ पर कोई चीज तो नहीं हुई है, लेकिन अभी राजनीतिक आर्थिक न्याय के बारे में आपने देखा, अभी मैंने रिवीजन में भी बताया, तो उसमें पहला स्थान किसका मिला है? तो हरियाणा को पहला स्थान मिला है, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए यहां पर दोस्तों बात हुई कि हर घर जल प्रमाणन पाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है, तो ये बना है गोवा। कौन सा बना है? गोवा। और गोवा में ही बीच विजिल ऐप जो है गोवा सरकार ने लॉन्च किया है, बीच विजिल ऐप। बात हो रही थी गुजरात की, तो गुजरात के बारे में कुछ और महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS देख लेते हैं। 12वां डिफेंस एक्सपो कहां पर? गुजरात में हुआ है। सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? गुजरात बना है। बालिका पंचायत गठित करने वाला पहला राज्य कौन बना है? गुजरात बना है। न्याय घड़ी वाला पहला हाईकोर्ट कौन बना है? तो गुजरात हाईकोर्ट बना है। हाईकोर्ट से संबंधित एक और क्वेश्चन आपको, पहला पेपरलेस हाईकोर्ट आप लोग उत्तर में लिख दीजिए, ठीक है। पहला पेपरलेस, एक मिनट, चलिए, पहली पेपरलेस हाई कोर्ट, ठीक है, तो पहली पेपरलेस हाई कोर्ट कौन सी बनी है, तो ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा दोस्तों। गुजरात के बारे में मैं कुछ और भी आपको रिवीजन करा देता हूं कि सबसे पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवाड़ी कहां पर, तो ये गुजरात के दोस्तों बनासकांठा में। कहां पर? गुजरात के बनासकांठा में। और गुजरात में ही बात करें दोस्तों तो गुजरात के केवड़िया में, कहां पर? केवड़िया में दोस्तों स्टैचू ऑफ यूनिटी लगाई गई है। स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है, 182 फीट ऊंची प्रतिमा है गुजरात के केवड़िया में। और यहीं से दोस्तों मिशन लाइफ, अभी हाल ही में मिशन लाइफ जो है किसने शुरू किया है, तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरू किया, गुजरात के केवड़िया से ही शुरू किया है। बात हुई थी पेपरलेस हाई कोर्ट, तो कौन सी हाई कोर्ट बनी है? केरल हाई कोर्ट जो है पेपरलेस हाई कोर्ट बनी है। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं 25 और 26 अक्टूबर का जो आपको क्वेश्चन दिया गया था उसका उत्तर। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। और ग्रे लिस्ट से बाहर किसे किया गया है? तो 4 साल बाद पाकिस्तान को बाहर किया गया है। लेकिन भारत के किस पड़ोसी देश को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है, यह भी उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। जितना आप लिखेंगे उतना ही आपको याद होता जाएगा। आज का आपका केवल एक क्वेश्चन रखा गया है कि बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सितरंग का नामकरण किस देश ने किया है। ठीक है, यहां से दो क्वेश्चन आपको बनेंगे, किसने नामकरण किया है और ये कहां पर आया है। तो आया तो बंगाल की खाड़ी में है, लेकिन नामकरण किसने किया है तो ये आपको लिख देना है, बिना सोचे समझे एकदम उत्तर दीजिए। अभी मैंने आपसे पूछा कि ग्रे लिस्ट में किसे शामिल किया गया, बाहर तो पड़ोसी देश पाकिस्तान को किया गया है, शामिल किसे किया गया, तो शामिल किया गया है दोस्तों म्यांमार को शामिल कर लिया गया है। ठीक है, तो आज का आपका क्वेश्चन ये रहा और इसका उत्तर आप लोग जरूर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा। तो फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।